तो स्वागत है आप सभी का Gyapanacademy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग 12th class के उर्दू का जो चैप्टर नंबर 7 है, नाम है Toba Tek Singh, इस चैप्टर का टोटल Solution करने वाले हैं। यानी कि इस चैप्टर के सारे Objective और सारे Subjective question का आंसर आज के इस वीडियो में मैं कंप्लीट कराने वाली हूँ। ठीक है, तो अगर आप लोग Toba Tek Singh नाम का ये चैप्टर नहीं पढ़े हैं तो ज़रूर पढ़ लीजिएगा। इसके पहले वाले वीडियो में ही बहुत ही अच्छे तरीके से इस कहानी, इस अफसाना को कंप्लीट कराई थी और बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ाई थी। तो चैप्टर पढ़े रहेंगे तो सारे क्वेश्चन का आंसर आप लोग खुद से दे पाएंगे। याद रहे कि ये 12th class का उर्दू जो है चल रहा है न्यू सेशन 2023-24 के लिए, यानी कि जो भी स्टूडेंट जिनका एग्ज़ाम 2024 में होने वाला है 12th class का, उनके लिए ये सेशन है। नया सेशन स्टार्ट किया गया, एकदम स्टार्टिंग से पढ़ाते आ रही हूँ। और ये चैप्टर नंबर 7 है, है ना, चैप्टर नंबर 7, हाँ जी हाँ, चैप्टर चैप्टर नंबर 7 तक हम लोग पहुँच चुके हैं और 40 चैप्टर है टोटल उर्दू में। तो धीरे धीरे सभी चैप्टर को कंप्लीट करेंगे और ये न्यू सेशन जो, जो कि 2024 के लिए बहुत ही मतलब ज़बरदस्त चलेगा। बस आप लोग जुड़े रहिए और जिस तरह की तैयारी करवाई जा रही है बस उस तरह करते रहे। उर्दू की, हिंदी की, इंग्लिश की, ऑल सब्जेक्ट की तैयारी करवाई जा रही है, तो जुड़कर तैयारी करते रहें। तो स्टार्ट करने से पहले वीडियो को एक छोटी सी रिक्वेस्ट मैं आप सभी लोगों से करना चाहती हूँ कि अगर आप लोग चैनल पर नए आए हुए हैं ना तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को शेयर वगैरह कर दीजिए अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, और वीडियोज़ को लाइक भी कर दिया करें। चलिए अब स्टार्ट करते हैं सबसे पहले Objective question को। Toba Tek Singh नाम का चैप्टर है, राइटर है सादत हसन मंटू। सबसे पहले Objective यानी कि मारोजी सवालात करेंगे, उसके बाद से Subjective होगा। ठीक, तो देखिए सबसे पहला प्रश्न आपके स्क्रीन के ऊपर तो ऑलरेडी है ही है। सवाल नंबर 1 आपके स्क्रीन के ऊपर है कि Toba Tek Singh किस शय का नाम है, किस चीज़ का नाम है Toba Tek Singh। तो Toba Tek Singh जो है ना, याद रखिएगा, एक मुकाम का नाम है। यहाँ पर एक पागल का नाम भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पर जवाब में दिया है ना एक पागल, तो चलिए इसको पागल ऑप्शन नंबर ए ही इसको सही कीजिए, क्योंकि पागल जो वो सिख पागल था उसी को Toba Tek Singh बुलाया जाता था। तो याद रख, यहाँ पर इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए ही हो जाएगा, पागल। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरा क्वेश्चन, पागल खाने के हिंदू और सिख पागल कहाँ भेजे जा रहे थे? तो पागल खाने के हिंदू और सिख पागल को हिंदुस्तान भेजा जा रहा था, और जितने भी मुस्लिम पागल हिंदुस्तान में छूट गए थे उनको वापस पाकिस्तान भेजा जा रहा था। ये सारा कहानी मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ और इनफैक्ट अगर आप जानते होंगे तो सारे क्वेश्चन का आंसर दे पा रहे होंगे। और मेरे आंसर बताने से पहले आप लोग खुद से आंसर देने की कोशिश कीजिएगा, और जो भी मैं आप लोगों को समझा रही हूँ I hope आप लोग को समझ में आ रहा होगा अगर चैप्टर पढ़े होंगे तो। तो देखिए तीसरा सवाल, इस पागल, उस पागल का नाम बताइए जिसने अपने मुताल्लिक, मुतालिक मोहम्मद अली जिन्ना होने का ऐलान किया। उस पागल का नाम बताना है जिसने अपने आप को मोहम्मद अली जिन्ना होने का ऐलान कर दिया खिड़की से। मैं आप लोग को बताई थी ना, उसका नाम था मोहम्मद अली, यानी कि option number B is the right answer. चार नंबर सवाल देखिए, Toba Tek Singh का असल नाम था बिशन सिंह, ऑप्शन नंबर ए। फटाफट अगर आप लोग चैप्टर पढ़े हैं तो क्वेश्चन देखते के साथ ही उसका सही आंसर बता पाएंगे। Toba Tek Singh की मौत किस जगह पर हुई? हिंदुस्तान पाकिस्तान के दरमियान की जगह, यानी कि वैसा जगह, वैसे उस ज़मीन के टुकड़े पर हुई जो कि ना ही हिंदुस्तान का था और ना ही पाकिस्तान का था। आगे बढ़ते हैं छः नंबर क्वेश्चन कि पेड़ पर चढ़े पागल ने किस मसले पर तकरीर की, तकरीर शुरू की? तो वो था हिंदुस्तान पाकिस्तान के मसले पर, जो नाजुक मसला था उसी पर उसने लंबा चौड़ा दो घंटे तक तकरीरें किया था। आगे बढ़िए, अपने आप को खुदा कहने वाला पागल Toba Tek Singh, अपने आप को खुदा कहने वाला पागल से, यहाँ पर से छूट गया है, से Toba Tek Singh क्यों नाराज़ हो गया? क्योंकि जो पूछा था Toba Tek Singh उस पागल से, उस सवाल का जवाब नहीं दिया, जिसकी वजह से Toba Tek Singh गुस्सा हो गया, यानी कि हुक्म ना देने पर। Option number A is the right answer, हुक्म ना देने पर Toba Tek Singh जो है ना नाराज़ हो गया। आठ नंबर क्वेश्चन देखिए, पागल खाने के वह लोग जिनका ज़हनी तवाज़ुन बिल्कुल दुरुस्त था किस परेशानी में गिरफ़्तार थे? तो वो इसलिए गिरफ़्तार थे, इसलिए गिरफ़्तार थे कि वो अब किस मुल्क में हैं, मतलब वो लोग ये नहीं जानते थे कि हम किस मुल्क में हैं, हिंदुस्तान में हैं कि पाकिस्तान में हैं, ठीक है। इसीलिए इनका मतलब जहन में यही बात था कि अब क्या होगा, हम क्या कहाँ पर हैं, हिंदुस्तान में है कि पाकिस्तान में, और इसीलिए ये सोच सोच कर वो शायद और भी ज़्यादा पागल हो गए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन कि Toba Tek Singh अपने मुलाकातियों के आने से क़ब्ल किस तरह तैयार होता? तो सबसे पहले तो नहाता, उसके बाद से पहले तो साबुन रगड़ रगड़ कर बहुत ही अच्छे तरीके से नहाता था, शैम्पू वगैरह करता था और ऐसा कपड़ा पहनता था जो कभी उसने मतलब कभी पहना ही नहीं हो, यानी कि एकदम नया नया कपड़ा पहनता था, यानी कि option number A is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। सआदत हसन मंटो की पैदाइश कब हुई? इसका सही जवाब ग्यारह मई उन्नीस सौ बारह, option number C is the right answer. अलिफ बे जीम करके दिया गया है, आप लोग इसको ए बी सी डी करके ही समझें। Next question on the screen है कि सआदत हसन मंटो की पैदाइश कहाँ हुई? तो सआदत हसन मंटो की पैदाइश हुई थी लुधियाना में, ऑप्शन नंबर ए हो गया इसका सही जवाब। मंटो के वालिद का नाम था ख्वाजा गुलाम हसन, किस ऑप्शन में है? ऑप्शन नंबर ए में है, ख्वाजा गुलाम हसन। चलिए आगे बढ़ते हैं। मंटो के वालिदा यानी कि माँ का नाम बताना है, Sardar Begum, option number C is the right answer. Manto के पहले अफसानवी मजमुआ का नाम बताइए। मैं आप लोगों को बोली थी ना, याद रखना है, पहला अफसानवी मजमुआ यानी कि कहानी का किताब का नाम है आतिश पारे, option number A is the right answer. Manto की वफ़ात कब हुई? तो उनकी वफ़ात यानी कि मौत हो गई थी अट्ठारह जनवरी उन्नीस सौ पचपन, option number C is the right answer. यहाँ तक हो गया आप लोगों का Objective question का आंसर कंप्लीट। अब चलिए स्टार्ट हो रहा है यहाँ से Subjective question में वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन यानी कि मुख्तसर तरीन सवालात। सबसे पहला सवाल कि Toba Tek Singh किस शाय का नाम है? तो Toba tek singh एक गांव का नाम है। मतलब कि Toba tek singh, जैसा कि मैं आप लोग को कहानी बताई थी कि Toba tek singh एक गांव का नाम है, लेकिन गांव से बिशन सिंह बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता था, उससे बहुत ज़्यादा लगाव था, जिसकी वजह से बिशन सिंह को ही Toba tek singh कहा जाने लगा। तो अगर देखिए ऑप्शन में दे गांव का नाम, अगर इसको ऑब्जेक्टिव में पूछ दे कि Toba tek singh किस शय का नाम है, जैसे कि स्टार्टिंग में पूछ दिया था, देखिए फर्स्ट ही क्वेश्चन ये जो है ना Toba tek singh किस शय का नाम है, मुझे लगता है इसका ऑप्शन नंबर बी ही होगा, ए नहीं होगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी लगा दीजिए। अब मुझे तो हंड्रेड परसेंट कंफर्म हो गया क्योंकि यहाँ पर लिख कर बता दिया गया है और उसके बाद से मैं आप लोग को बताई भी थी पूरी कहानी कि Toba tek singh जो है ना वो एक गांव का नाम है। तो यहाँ पर जो सबसे पहला सवाल है इसका ऑप्शन नंबर ए नहीं होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी होगा, एक मुकाम यानी कि जगह का नाम है Toba tek singh। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लाहौर पागल खाने के हिंदू और सिख पागल को कहाँ भेजा जा रहा था? तो हिंदुस्तान भेजा जा रहा था। उस पागल का नाम बताइए जिसने अपने मुतालिक मोहम्मद अली जिन्ना होने का ऐलान किया, उस पागल का नाम था मोहम्मद अली। Toba tek singh का असल नाम बिशन सिंह। Toba tek singh की मौत किस जगह पर हुई? ज़मीन के उस टुकड़े पर जिसका कोई नाम नहीं है, ना तो वो हिंदुस्तान का है और ना ही पाकिस्तान का है। यहाँ तक हो गया very short type question complete. अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है शॉर्ट टाइप यानी कि मुख्तसर सवालात। पागलों के बाहमी तबादले के लिए कौन सा फार्मूला अपनाया गया? तो पागलों के बाहमी तबादले के लिए यह फार्मूला अपनाया गया कि अखलाकी कैदियों की तरह पागलों का तबादला भी होना चाहिए, यानी कि जो मुसलमान पागल हिंदुस्तान के पागल खानों में हैं उन्हें पाकिस्तान भेज दिया जाए और जो हिंदू और सिख पागल पाकिस्तान के पागल खाने में हैं उन्हें वापस हिंदुस्तान के हवाले कर दिया जाए। तो इस तरह तबादला हुआ था पागलों के बीच। पेड़ पर चढ़े पागल ने किस मसले पर तकरीर शुरू की? जवाब में लिखा हुआ है कि उस पागल ने, उस पागल खाने में एक पागल ऐसा था जो हिंदुस्तान पाकिस्तान और पाकिस्तान हिंदुस्तान के चक्कर में और भी ज़्यादा पागल हो गया और हर वक्त झाड़ू देने लगा और झाड़ू देते देते एक दिन दरख्त पर चढ़ गया, यानी कि पेड़ पर चढ़ गया और दरख्त की टहनी पर बैठकर दो घंटे तक मुसलसल तकरीर करते रहा। तकरीर का मौजू हिंदुस्तान और पाकिस्तान का नाजुक मसला था। उस वक्त हिंदुस्तान पाकिस्तान का जो मसला चल रहा था वही था। सिपाहियों ने उसे नीचे उतरने को कहा तो वह और ऊपर चढ़ गया और ज़रा और ज़रा डराया धमकाया गया तो वह बोला, ना मैं हिंदुस्तान में रहना चाहता हूँ और ना ही पाकिस्तान में रहना चाहता हूँ, मैं तो इस दरख्त पर ही रहूँगा। जब उसको डराया गया धमकाया गया कि उतरो नहीं तो बहुत बुरा होगा तुम्हारे साथ, तो बोला कि ना ही मैं हिंदुस्तान में रहना चाहता हूँ और ना ही पाकिस्तान में रहना चाहता हूँ, मैं इसी पेड़ पर रहना चाहता हूँ। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तीसरा क्वेश्चन, अपने आप को खुदा कहने वाले पागल से Toba tek singh क्यों नाराज़ हो गया?
देखिए जवाब में लिखा हुआ है कि पागल खाने में एक पागल ऐसा भी था जो खुद को खुदा कहता था। उससे जब एक रोज़ बिशन सिंह ने पूछा कि बताओ Toba Tek Singh पाकिस्तान में है या हिंदुस्तान में, तो वो जो पागल था जो खुद को खुदा समझता था उसने कहा Toba Tek Singh ना तो पाकिस्तान में है और ना ही हिंदुस्तान में, इसलिए कि मैंने अभी तक हुक्म ही नहीं दिया है। जिस दिन मैं हुक्म दे दूँगा पाकिस्तान या फिर हिंदुस्तान में जाने के लिए उस दिन वो चला जाएगा। यही बात सुनकर बिशन सिंह बहुत ही ज़्यादा नाराज़ हो गया। तो ये आप लोगों को आंसर लिख देना है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर कि पागल खाने के वह लोग जिनका ज़हनी तवाज़ुन बिल्कुल दुरुस्त था किस परेशानी में गिरफ़्तार थे। तो पागल खाने में कुछ लोग ऐसे भी थे जिनका ज़हनी तवाज़ुन बिल्कुल दुरुस्त था। उनकी परेशानी आती कि वह लोग बुनियादी तौर पर कातिल थे, मतलब वो एक क्रिमिनल थे जिनके रिश्तेदारों ने अफसरों को कुछ रिश्वत देकर पागल खाने में भिजवा दिया था फांसी की सज़ा से बचाने के लिए, ताकि वह फांसी की सज़ा से बच जाए। यह लोग इतना तो समझते थे कि हिंदुस्तान तकसीम हो गया है, यानी कि हिंदुस्तान को बांटा जा चुका है और पाकिस्तान बन गया है, मतलब हिंदुस्तान और पाकिस्तान का बंटवारा हो चुका है, लेकिन अखबारात से उनको सही वाक़यात का इल्म नहीं हो पाता था। पाकिस्तान कहाँ है, उसका महल वकू कहाँ है, उसका इल्म उनको नहीं था। मतलब कहाँ है पाकिस्तान, वो खुद कहाँ पर है, इनको मतलब इस चीज़ की ज्ञान नहीं था, उनको इस चीज़ की इल्म नहीं थी। और उसके बाद से हाँ कि वह हिंदुस्तान में है या यह कि वह हिंदुस्तान में है या पाकिस्तान में, अगर पाकिस्तान में है तो फिर कुछ दिनों पहले इसी जेल में रहकर वह हिंदुस्तान थे, ऐसा कैसे होगा। मतलब ये इसी आ, सोच और इसी ख़यालात में डूबे रहते थे कि ये अभी हिंदुस्तान में है कि पाकिस्तान में है, अगर पाकिस्तान में है तो फिर कुछ दिनों पहले वो किस जेल में रह रहे थे। ये सारा चीज़ उनको काफ़ी सवाल जो है ना परेशान करता था और उनको सही जानकारी नहीं मिल पाती थी। और जो चपरासी थे, पहरेदार जो होते हैं जो कि पागल खाने की पहरेदारी करते हैं, उन वो भी एकदम अनपढ़ थे, पढ़े लिखे नहीं थे, तो उनसे भी कुछ नहीं पता चल सकता था। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि Toba Tek Singh अपने मुलाकातियों के आने से पहले किस तरह तैयार होता था। तो देखिए Toba Tek Singh अपने मुलाकातियों के आने से पहले तैयार होने का एहतमाम करता था। हर महीने जब उसके रिश्तेदार उससे मिलने के लिए आते तो उसे पता चल जाता था, भले ही उसको दिन तारीख का पता नहीं था, लेकिन पता नहीं उसे को कैसे जानकारी मिल जाती थी। चुनांचा वो अपने दफ़ादार से कहता कि उसकी मुलाकात आ रही है। उस दिन वह अच्छी तरह नहाता, बदन पर खूब साबुन लगाता और सर में तेल डालकर कंघी करता, अपने ऐसे कपड़े पहनता जो कभी इस्तेमाल नहीं किया हो, ठीक है, वो कपड़े निकलवा कर पहन लेता था। उसकी मतलब उस सज धज कर उसको मतलब सज धज कर मिलने वालों के पास जाता, मतलब सज धज कर और तब मिलने वालों के पास जाता। अगर लोग कुछ पूछते तो खामोश रहता या पंजाबी ज़ुबान में कुछ बोल देता, ऊपर दी गड़गड़ दी एंकस दी बेदनिया दी मंग दाल अवधी लालटेन ये बोलता था और सज धज कर अपने परिवार वालों से, रिश्तेदारों से मिलने के लिए जाता था। कोई भी कुछ भी बोलता था तो खामोश रहता, नहीं तो वही पंजाबी ज़ुबान में कुछ बोलना स्टार्ट कर देता था। अब देखिए यहाँ से स्टार्ट हो रहा है तवील सवालात, यानी कि लॉन्ग टाइप क्वेश्चन। सबसे पहला क्वेश्चन है, सबसे पहला सवाल, ध्यान रहे ये 5 नंबर सवाल है ना, तो थोड़ा सा लंबा तो होगा, कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको शॉर्ट भी कर सकते हैं। ज़्यादा दिखाई दे कि बहुत ही ज़्यादा लंबा है तो शॉर्ट कर सकते हैं। सबसे पहला सवाल है कि Toba Tek Singh अफसाने की रोशनी में लाहौर के पागल खाने की तफसील कलम बंद कीजिए। Toba Tek Singh अफसाने की रोशनी में आप लोगों को लाहौर के पागल खाने के बारे में बताना है तफसील से। तो देखिए सबसे मतलब जवाब लिखा हुआ है, तकसीम मुल्क के 2-3 सालों के बाद हिंदुस्तान और पाकिस्तान दोनों हुकूमतों को अचानक यह ख्याल आया कि जिस तरह अखलाकी कैदियों का दोनों मुल्कों में तबादला हो गया है, उसी तरह पागलों का भी तबादला कर दिया जाए। जब हिंदुस्तान पाकिस्तान का बंटवारा हो गया तो तकसीम मुल्क यानी कि बंटवारा होने के 2-3 साल बाद ये ख्याल आया कि जिस तरह कैदियों का बंटवारा कर दिया गया है, बिल्कुल उसी तरह पागलों का भी बंटवारा कर दिया जाए। इस तरह दोनों मुल्कों की आला सतही मीटिंग हुई, जिसमें दोनों मुल्कों के अफसरों की तरफ से पागलों के तबादले के लिए एक दिन मुकर्रर किया गया। एक दिन जो है ना मुकर्रर कर दिया गया, सेलेक्ट कर लिया गया और पाकिस्तान में हिंदू सिख पागलों को पुलिस की हिफाजत में सरहद पर पहुंचा दिया गया। उधर पाकिस्तान में लाहौर के पागल खाने में जब पागलों के तबादले की खबर पहुंची तो पागलों के दरमियान दिलचस्प दिलचस्प चेम चेमी गोइयाँ होने लगी। ठीक है, एक पाकिस्तान पागल जो 12 बरस से रोज़ाना ज़मींदार अखबार पढ़ता था, उससे जब उसके दोस्त ने पूछा, मौलवी साहब यह पाकिस्तान क्या होता है, तो उस मुसलमान पागल ने बड़े गौर व फ़िक्र के बाद जवाब दिया कि हिंदुस्तान में एक ऐसी जगह जहां अस्तरें बुनी जाती है, उसी को कहते हैं हम लोग पाकिस्तान। यह जवाब सुनकर उसका दोस्त मुतमईन भी हो गया कि चलो ये सही जवाब बताया है। अब आगे सुनिए, देखिए आगे लिखा गया है कि एक दिन एक मुसलमान पागल नहाने के दौरान ज़ोर से पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा बुलंद किया, बहुत ज़ोर से पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाया और फ़र्श पर फिसल कर गिर पड़ा और बेहोश भी हो गया। बाज़ पागल ऐसे भी थे जो दर हकीकत पागल नहीं थे, मतलब वो रियल में पागल नहीं थे बल्कि वो एक कातिल थे, ठीक है, जिनके रिश्तेदारों ने अफसरों को कुछ रिश्वत देकर उन्हें पागल खाने भिजवा दिया था ताकि वह फांसी की सज़ा से महफूज रहे। उनमें एक पागल ऐसा भी था जो पाकिस्तान हिंदुस्तान और हिंदुस्तान पाकिस्तान के चक्कर में कुछ इस तरह गिरफ़्तार हुआ कि और भी ज़्यादा पागल हो गया और झाड़ू देना शुरू कर दिया। झाड़ू देते देते एक दरख्त पर चढ़ गया और दरख्त की शाख पर बैठकर हिंदुस्तान पाकिस्तान के नाजुक मसले पर 2 घंटे तक तकरीरें करता रहा। बड़ी मुश्किलों से जब उसका दौरा सर्द पड़ा तो वह नीचे उतर गया और अपने हिंदू और सिख दोस्तों से गले मिलकर रोने लगा। इस तरह उस पागल खाने में अनवाए व अक़साम की पागल जमा हो गई थी। बज़ाहिर उसकी शक्ल एक चिड़िया खाने की हो गई थी। मतलब पागल खाने की शक्ल जो है ना चिड़िया खाने की तरह हो गई थी, जहाँ तरह तरह के हैवानियात हैवानात भांत भांत की बोलियाँ बोल रहे थे। मतलब बहुत ही ज़्यादा भगदड़ मच गया था उस पागल खाने में तबादले की बात सुनकर। ऐसा लग रहा था कि अब एक दोस्त जो पागल पागल एक दोस्त बन जाते हैं, अब वो दोस्त बिछड़ने वाले थे। और यही बात सुनकर बहुत ही ज़्यादा मतलब आप बोल सकते हैं उस पागल खाने में हलचल मच गई थी। ठीक है, आगे बढ़िए, दूसरा सवाल देखिए, पागलों के सियासी शऊर को अहाता तहरीर में लाइए। अब पागलों के जज्बातों को आप लोगों को लंबा चौड़ा लिखना है। तो देखिए जवाब में लिखा हुआ है कि ज़ेर ज़ेर नज़र अफसाना Toba Tek Singh में सादत हसन मंटो ने लाहौर पागल खाने की कामयाब मंजरकशी की है। इस अफसाने का मौजू दरअसल तक़सीम हिंद और क़याम पाकिस्तान है। ये जो अफसाना है, इस अफसाना का मौजू यानी कि टॉपिक है तक़सीम हिंद, यानी कि हिंदुस्तान का बंटवारा कैसे हुआ इसको दिखा देना, और क़याम पाकिस्तान यानी कि पाकिस्तान की जब शुरुआत हुई, मतलब पाकिस्तान को स्थापित किया गया, यानी कि जब पाकिस्तान बना उस वक्त की मंजरकशी की गई है इस अफसाने में। तो ये लंबा चौड़ा आप बोल सकते हैं आंसर लिखा गया, आप इसको शॉर्टकट करके छोटा भी कर सकते हैं। ठीक है, अगर मैं पढ़ना चाहूँ तो पढ़ भी सकती हूँ, वैसे बहुत ज़्यादा लंबा वीडियो बन जाएगा, चलिए पढ़ देती हूँ। एक दिन एक मुसलमान यहाँ से है, ठीक है, चुनांचा किधर गया, हाँ, चुनांचा पागल खाने के बाद पागलों की गुफ्तगू से उस हकीकत का अंदाज़ा होता है कि वह पागल भी सियासी शऊर रखते थे, जैसा एक मुसलमान पागल बारह साल की तवील मुद्दत से बालगाना ज़मींदार पड़ता था। मतलब यहाँ पर आप लोग को क्या करना है, जो भी मैं आप लोग को चैप्टर पढ़ाई हूँ ना, कहानी बताई गई हूँ ना, उसमें अलग अलग पागल किस तरह की हरकत किए हैं, पागल के जज्बातों को आप लोग को तहरीर कर देना है, लिख देना है बस। लंबा चौड़ा आप लोग खुद से ही लिख सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि जिस तरह ये आंसर लिखा है, जवाब लिखा है, बिल्कुल इसी तरह आप लोग भी लिखेंगे, जी नहीं, आप अपने हिसाब से अपने लफ्ज़ों का यूज़ करके लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, अब देखिए तीसरा सवाल, Toba Tek Singh के करब को अपने अल्फाज में बयान कीजिए। Toba Tek Singh के बारे में आप लोगों को अब बताना है। जवाब देखिए, ज़ेर निसाब अफसाना Toba Tek Singh में लफ्ज़ Toba Tek Singh अलामती तौर पर इस्तेमाल किया गया है। Toba Tek Singh हिंदुस्तानी पं, हिंदुस्तानी पंजाब में एक गांव का नाम है। वहीं का रहने वाला एक सिख था जिसका नाम बिशन सिंह था। उसे लोग Toba Tek Singh भी कहते थे। बिशन सिंह को अपने गांव और रिश्तेदारों की याद बार बार आती थी, ख़ास तौर पर ख़ास तौर से उसकी बहन रूप कौर जो उससे बिछड़ गई थी। अब देखिए यहाँ पर बहन दिखाया गया है और आप लोग बहन लिखा गया है, और जब आप चैप्टर पढ़ेंगे ना तो चैप्टर में बेटी लिखा गया है, कहीं पर बहन कभी कहीं पर बेटी लिख देता है, यहीं पर कंफ्यूज हो जाते हैं स्टूडेंट। लेकिन यहाँ पर बहन नहीं होगा, बेटी ही रहेगा, क्योंकि बेटी रहती है। ठीक है, Toba Tek Singh की बेटी रहती है रूप कौर।
जो उससे बिछड़ गई थी, अपने ख़ानदान और और बहन की जुदाई की, अपनी बेटी की जुदाई के करब में वह सोच सोच कर पागल हो गया था और उस वक्त लाहौर के पागल खाने में पंद्रह सालों से रह रहा था। पागल खाने में हर वक्त उसकी ज़ुबान से यह अजीब व गरीब अल्फाज सुनाई देती थी, ऊपर दी गड़गड़ दी अंकस दी बेधनिया दी मंग दाल ऑफ the Pakistan government या फिर दाल of the Toba Tek Singh government या फिर दाल ऑफ दी लालटेन। लेकिन बाद में ऑफ दी पाकिस्तान गवर्नमेंट की जगह of the Toba Tek Singh government ने जगह ले ली, क्योंकि पाकिस्तान और हिंदुस्तान के चक्कर में और भी ज़्यादा वो पागल हो गया था। वह पागलों से हर वक्त यही पूछता रहता था कि Toba Tek Singh कहाँ है, जहाँ का वह रहने वाला था। Toba Tek Singh हिंदुस्तान में है कि पाकिस्तान में, ये सभी लोगों से पूछता था, लेकिन किसी को मालूम नहीं था कि वह पाकिस्तान में है या फिर हिंदुस्तान में। बिशन सिंह या Toba Tek Singh कभी सोच कभी सोता ही नहीं था। यहाँ तक कि जेल के पहरेदार का कहना था कि पंद्रह सालों से सोता सोना तो दूर, वह लेटा भी नहीं था। कभी कभी किसी दीवार से टेक लगाकर वही अजीब व गरीब अल्फाज दोहराने लगता। वह नहाता भी बहुत कम ही था, इसलिए उसकी उसके दाढ़ी और सर के बाल आपस में जम गए थे, मतलब पूरा जट्टा लग गया था। गांव और अपनों से जुदाई ही उसका ज़ाती करब था, जिसके जिस करब में बिशन सिंह पागल हो गया था और Toba Tek Singh इसलिए उसके लिए करब की अलामत बन चुका था। ठीक है, और Toba Tek Singh कहाँ है, किस पाकिस्तान में है कि हिंदुस्तान में, इसको जानने के लिए वो और भी ज़्यादा, मतलब इसी करब में वो और भी ज़्यादा पागल हो गया था। ठीक है, चार नंबर क्वेश्चन देखिए, तकसीम मुल्क से कौन सी उलझनें पैदा हो गई, Toba Tek Singh अफसाने की रोशनी में बयान कीजिए। जब मुल्क का, हिंदुस्तान का बंटवारा हुआ तो कौन कौन सी उलझनें आई, कौन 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 सी रुकावटें पैदा हुई, ये आप लोगों को Toba Tek Singh नाम के अफसाने को ध्यान में रखते हुए बताना है, बयान करना है। ठीक है, तो जवाब में देखिए लिखा हुआ है कि मुल्क की तकसीम से अनवा व अक़साम की सियासी व समाजी और इक़्तिसादी उलझनें पैदा हुई। मसलन यह कि मुल्क की बड़ी आबादी का एक मुल्क से दूसरे मुल्क तबादला होना, हालांकि फ़सादात की परेशानी जो हिंदू मुस्लिम कौम में हज़ारों साल से एक साथ रहती आई थी, उनके दरमियान नफ़रत की दीवार खड़ी की गई। ज़ेर निसाब अफसाना Toba Tek Singh दरअसल उसी पस मंज़र में लिखा गया था। देखिए, एक मुल्क का दूसरे मुल्क से जब मतलब एक मुल्क है और उसको दो भागों में बांट दिया जाए तो बहुत बड़ी तादाद में, बहुत बड़ी आबादी को एक मुल्क से दूसरे मुल्क में तबादला करना बहुत ही ज़्यादा मतलब ये फ़सादात का काम है, फ़साद का काम है। और उस वक्त मुसल मतलब जितने भी लोग थे हिंदुस्तान और पाकिस्तान के लोग, जब बंटवारा हो गया था तो एक दूसरे के दरमियान लोगों के बीच नफ़रत पैदा हो गई थी। ठीक है, तो ये इस वक्त की मंज़र कशी जो है ना, इस Toba Tek Singh नाम के अफसाने में की गई है। Toba Tek Singh अफसाने की यूँ तो कई पहलू हैं, लेकिन मरकज़ी पहलू तकसीम मुल्की की उलझनें हैं। अफसाने में इसी नुक्ता को मरकज़ बनाकर दो बातों की तरफ अलामती तौर पर तवज्जो दिया गया है। पागल खाने में पहले किस्म उन पागलों की है जो अपने नफ़ा नुकसान का सीधा हिसाब लगा रहा है।
मसलन हिंदू वकील साहब अपनी माशूका से बिछड़ने के गम में पागल हो गए हैं, लेकिन अपनी माशूका के वतन अमृतसर के बजाय लाहौर में ही रहने की ख्वाहिशमंद है। उसकी वजह यह है कि अमृतसर में उनकी प्रैक्टिस नहीं चलेगी। यहाँ मोहब्बत पर दौलत भारी पड़ती है। उसकी दूसरी मिसाल हम दो एंग्लो इंडियन पागल में पागलों में देख सकते हैं। उनकी फ़िक्र अपने ब्रेकफास्ट को लेकर है, उन्हें बेल्डी इंडियन चपाती जो है नहीं चाहिए। देखिए, एक जो थे वकील, हिंदू वकील, वो पागल हो गए थे अपने माशूका में, माशूका के प्यार में और मोहब्बत में पागल होने की वजह से, भले उनकी माशूका अमृतसर की थी, अमृतसर हिंदुस्तान में चला गया था, लेकिन फिर भी वो अमृतसर नहीं जाना चाहते थे। अमृतसर जाने के बजाय वो पाकिस्तान में ही रहना पसंद कर रहे थे, लाहौर में ही उनकी रहने की ख्वाहिश थी। और इसकी वजह यह है कि अमृतसर में उनकी प्रैक्टिस नहीं होगी, ठीक है। और मोहब्बत जो है ना दौलत पर भारी पड़ती थी। और इसकी दूसरी मिसाल जो है एंग्लो इंडियन की दी गई है। एंग्लो इंडियन जो है ये किसी मोहब्बत में पागल नहीं हुए थे। इनका पागल होने का वजह था, आप बोल सकते हैं ब्रेकफास्ट। इनको जो सुबह सुबह ब्रेकफास्ट मिलता था ब्रेड पर एकदम मक्खन लगाकर, इस टेंशन में थे कि अब पता नहीं मुझे ब्रेकफास्ट पर मक्खन लगाकर मिलेगा कि नहीं मिलेगा। तो ये सारा चीज़ I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा। ये हर एक चीज़ मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, चैप्टर पढ़े होंगे तो जिस तरह ये लिखा है ना, आप लोग ज़रूरी नहीं कि सिर्फ इसी तरह आंसर लिखेंगे, आप लोग चैप्टर पढ़े रहेंगे तो खुद से ही आंसर लिख पाएंगे, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि जिस तरह ये लिखा है इसी तरह लिखे, अपने हिसाब से अपने लफ्ज़ों में लिख सकते हैं आंसर, वो भी नहीं तो लंबा चौड़ा। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। शेयर नहीं किए हैं वीडियो को, यहाँ पर फाइनली आप लोगों का ऑब्जेक्टिव और Subjective question का आंसर कंप्लीट हो जाता है दोनों। तो कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट में पूछ लीजिएगा, हो सकेगा तो अगले वीडियो में उन कंफ्यूजन को मैं क्लियर कर दूं। और वीडियो को अभी तक शेयर नहीं किए हैं तो फटाफट आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप लोग फटाफट शेयर कर दें, जितना ज़्यादा हो सके अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास शेयर कर दें, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। उसके साथ साथ वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए ना तो फटाफट लाइक करें, ठीक है। और चैनल पर नए आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। तो चलिए आज के इस वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।